जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज आपके लिए लेके आए हैं गैसीय अवस्था से गैसों का अणुगतिज सिद्धांत। तो आइए फिर जानते हैं क्या होता है गैसों का अणुगतिज सिद्धांत। गैसों के सामान्य गुणों की व्याख्या करने के लिए कुछ अनुमान दिए गए जो गैस का अणुगतिज सिद्धांत कहलाते हैं। बच्चों हुआ क्या था, प्रारंभ में कुछ अनुमान लगाए गए और ये अनुमान गैसों के व्यवहार को परिभाषित करने के लिए लगाए गए थे। भाई गैस को अगर आप ले रहे हैं किसी पात्र के अंदर, किसी बर्तन के ऊपर अंदर, या आप उसके ऊपर कोई प्रयोग कर रहे हैं तो गैस किस प्रकार का व्यवहार प्रदर्शित करेंगी, इसका पहले से ही आपको पता हो तो आपका प्रयोग सफल होगा। तो ये सारे अनुमान जो थे, इन सारे अनुमानों को एक साथ कहा गया गैसों का अणुगतिज सिद्धांत। तो आइए जानते हैं वो कौन कौन से अनुमान होते हैं। हैं जी, पहला है जी, गैसें अति सूक्ष्म कणों से बनी होती है जो अणु कहलाते हैं। तो ध्यान रखिएगा कि अगर आप कोई भी गैस ले रहे हैं अक्रिय गैस को छोड़ के, फिर से बोलता हूं, समूह 18 की जो आपकी अक्रिय गैसें होती है जिन्हें नोबेल गैस एलिमेंट कहते हैं, भाई उनको छोड़ दीजिए, बाकी जितनी भी गैसें आप प्रयोग करते हैं या लेते हैं वो सारी अणुओं से मिलके बनी होती है। और ये अणु इतने सूक्ष्म होते हैं कि आंखों से दिखाई नहीं देते। क्या आपको हवा में ऑक्सीजन, डाइऑक्सीजन, डाईहाइड्रोजन या कोई गैस का अणु दिखाई देता है? नहीं दिखाई देता है ना, क्योंकि ये सारे गैस के अणु कैसे होते हैं? सूक्ष्मदर्शी। क्लियर है? गैस अणु सभी दिशाओं में तीव्रता के साथ अनियमित गति करते हैं। बच्चों गैस के अणुओं की ऊर्जा अत्यधिक होती है, आपको पता है। तो जब गैसों के अणुओं की ऊर्जा अत्यधिक होगी तो उनको जो भी संभावित दिशा मिलेगी ये उसी दिशा में गति करेंगे और अनियंत्रित गति करते हैं, देखते नहीं है कि क्या होने वाला है, बस भागे जाते हैं, भागे जाते हैं, भागे जाते हैं। तो ऐसी गति कहलाती है अनियमित गति। अणु सीधी रेखा में गति करते हैं। ये गैसीय अणु आपस में और बर्तन या पात्र की दीवार से टकराते हैं। बच्चों एक चित्र की सहायता से क्लियर कर देता हूं मैं आपको। मान लीजिए ये एक पात्र है या आपका बर्तन है, इस बर्तन के अंदर या पात्र के अंदर हमने गैस ली हुई है। आप जानते हैं गैस जो होती है वो अत्यंत सूक्ष्म गैस अणुओं से मिलकर बनी होती है। तो यहाँ पे जो आप ऑरेंज देख रहे हैं, ये ऑरेंज जो गोले हैं ये हमारे गैस अणु के हैं, सूक्ष्मदर्शी होते हैं, लेकिन आपको समझाने के लिए तो दिखाना पड़ेगा ना जी। तो देखिए यहाँ पे पात्र के अंदर गैस भरी हुई है। अभी जो गैस है ये गैस के अणु हैं, सूक्ष्मदर्शी हैं, और ये सारे अणु जो होते हैं ये सभी संभावित दिशाओं में इनको जो भी दिशा मिलेगी ये उस दिशा में अनियमित गति करते हैं। क्लियर है? लेकिन ये गैस अणु जो है ये देखिए सीधी रेखा में गति करेंगे। अब वो सीधी दिशा कैसे होगी वो आपको देखना पड़ेगा, है ना जी।
ये देखिए ऐसे जा रहा है, ये इधर आ रहा है, ये इधर आ रहा है, ये इधर जा रहा है, तो सीधी रेखा में गति करते हैं और गति करते हुए, अनियमित गति करते हुए ये एक दूसरे से टकराते हैं। ये गैस अणु आपस में टकराते हैं जी। ये देखिए जब आगे जाएगा टक्कर मारेगा, इसमें लौट के आएगा, इधर से इधर टक्कर मारेगा, तो यहाँ पे इनकी टक्कर दो तरह की होती है गैस के अणुओं की। एक तो होती है बर्तन की दीवार के साथ में, देखिए टक्कर मार रहा है यहाँ पे, और दूसरी होती है आपस में। गैसीय अणुओं की टक्कर पूर्ण प्रत्यास्थ होती है क्योंकि टक्करों में गतिज ऊर्जा का ह्रास नहीं होता है। गैसीय अणु टक्करों में ऊर्जा स्थानांतरित करते हैं, अतः कुल गतिज ऊर्जा नियत रहती है। और ये टकरें जो होती है चाहे बर्तन की दीवार से हो, है ना जी, या आपस में हो, गैस अणुओं की टक्कर पूर्ण रूप से प्रत्यास्थ होती है। प्रत्यास्थ का मतलब होता है इलास्टिक, ऐसी टक्कर जिसमें ऊर्जा में कोई कमी ना आए। अब मान लो अगर आप भाग रहे हैं और रास्ते में आप देख नहीं रहे हैं और एक दीवार आ जाए, है ना जी, अंधेरा है, मान लीजिए दीवार आ जाए तो आपकी टक्कर होगी। टक्कर होने के बाद क्या होगा, दीवार टूट जाएगी। नहीं नहीं भैया, ऐसा तो साउथ की पिक्चरों में होता है, असलियत में ऐसा नहीं होगा। आप तुरंत गिर जाओगे और सर पकड़ लोगे अपना, क्योंकि आपकी टक्कर दीवार के साथ में प्रत्यास्थ नहीं है, आपको चोट लगी है, है ना जी। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं होता है। जैसे कि आप दीवार पे बॉल को, प्लास्टिक की बॉल को फेंक के मारिए, प्लास्टिक को गेंद को फेंक के मारिए तो वो आपकी तरफ लौट के आती है ना जी। हाँ जी, इसी तरह आपस में टकराते हैं, बर्तन की दीवार से टकराते हैं और अपनी गतिज ऊर्जा को स्थानांतरित करते रहते हैं, क्योंकि ये गैस के अणु गाना गाते हैं, इधर चला मैं उधर चला, रोक सको तो रोक लो। और टक्कर मार के क्या करेंगे, जब ये टकराएंगे तो अपनी गतिज ऊर्जा दूसरे सामने वाले को दे देंगे। मान लीजिए ये वाला इससे टकराता है और इसकी ऊर्जा कम है, तो बच्चों इसकी ऊर्जा कुछ भाग इसके अंदर आ जाएगा, है ना जी। और मान लो इसकी गतिज ऊर्जा कुछ ज्यादा है तो वो कुछ ऊर्जा का मान इसमें चला जाएगा। तो इनकी जो टक्करें होती है वो पूर्ण रूप से प्रत्यास्थ होती है, है ना जी, और ऊर्जा का कोई ह्रास नहीं होता है। इस प्रकार पूरे बर्तन के अंदर सारे गैस अणुओं की ऊर्जा नियत रहती है, वो बदलती नहीं है, क्योंकि वो तो स्थानांतरित हो रही है, ह्रास तो हो ही नहीं रहा है, कमी तो हो ही नहीं रही है, तो सारे गैस अणुओं की ऊर्जा नियत रहती है। गैसीय अणुओं की पात्र की दीवारों में मारी गए टकरें ही गैसीय दाब उत्पन्न करती हैं। अब देखिए, अगर हम लोग बात करें गैस के दाब की तो ध्यान रखिएगा, किसी भी पात्र के अंदर जो गैस का दाब होता है, ये दाब इन गैस अणुओं की टक्कर के कारण, जो दीवार पे टक्कर मारेंगे गैस अणु, इन टक्करों से जो बल लगेगा उस बल का जो परिमाण होता है उसे ही कहा जाता है गैसीय दाब। आप फिर समझिए कि जो गैस अणु बर्तन की दीवार पे टक्कर मारते हैं, ये टक्कर जो मार रहे हैं यहाँ पे, टक्कर मारने से जो बल, जो ऊर्जा यहाँ पे ट्रांसफर हो रही है, ऊर्जा स्थानांतरित हो रही है दीवार पे, इसका परिमाण ही कहलाता है गैसीय दाब। गैसीय अणु के मध्य आकर्षण बल नगण्य होते हैं। अब देखिए, अगर इनके अंदर बल होगा तो फिर तो ये गति नहीं कर पाएंगे, इनका वेग जो है वो कम हो जाएगा। इनका वेग कैसा होता है? तीव्र होता है, क्योंकि इनकी गतिज ऊर्जा ज्यादा होती है, जिस कारण इनके बीच में लगने वाला आकर्षण बल या तो नहीं होता है या फिर ना के बराबर होता है। ऐसा अनुमान लगाया गया था अणुगतिज सिद्धांत के अनुसार, ध्यान रखिएगा। अब लेते हैं अगला अनुमान या अगला बिंदु। गैसीय अणुओं के मध्य अधिक दूरी होती है, अतः गैस अणुओं का वास्तविक आयतन गैस के कुल आयतन की तुलना में नगण्य होता है। बच्चों ध्यान रखिएगा, जब भी किसी गैस को किसी पात्र में भरते हैं तो वो गैस उस सारे पात्र में फैल जाती है जितना भी बड़ा हो। क्यों ऐसा क्यों होता है? क्योंकि गैस अणुओं के बीच में आकर्षण बल नगण्य होता है, जिस कारण ये दूर दूर तक फैल फैले होते हैं, फैल जाते हैं। इस कारण इस बर्तन में जितनी भी, इस बर्तन का जो आयतन होगा वो क्या कहलाएगा? उस गैस का कुल आयतन। लेकिन हाँ, अगर हम लोग इस इन गैस के अणुओं के वास्तविक आयतन की बात करें तो गैस अणु तो अत्यंत सूक्ष्म है, तो गैस अणु का जो आयतन होगा वो तो बहुत कम होगा। तो पूरे गैस के आयतन की तुलना में गैस अणुओं का, किसी भी अणु का जो वास्तविक आयतन होगा वो बहुत छोटा होगा, इसलिए उसको नगण्य माना जाता है। क्लियर हुआ आपको? बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, याद रखिएगा। स्थिर ताप पर किसी गैस में भिन्न भिन्न अणुओं की चाल और गतिज ऊर्जा भिन्न भिन्न होती है। अणुओं की औसत गतिज ऊर्जा परम ताप के समानुपाती होती है। बच्चों आपको साधारण सी भाषा में एक चीज ध्यान रखनी है कि गैस अणुओं की जो गतिज ऊर्जा होती है वो ताप के, परम ताप के समानुपाती होती है। समझ में नहीं आया सर, आप अणुओं की औसत गतिज ऊर्जा की बात कर रहे हैं और समझा रहे गतिज ऊर्जाएं। तो बच्चों होता क्या है कि पात्र के अंदर गैस अणुओं के बीच में आकर्षण बल नगण्य होता है, उनके बीच की दूरी ज्यादा होती है, वे अत्यंत तीव्र वेग के साथ में अनियमित गति करते हैं, आपस में टकराते हैं, बर्तन की दीवार से भी और आपस में भी, अणु अणु से टकराया, अणु दीवार से टकराया, तो होगा क्या, इनकी टकरें पूर्ण रूप से प्रत्यास्थ होती हैं, जिसके द्वारा ये अपनी ऊर्जा को एक अणु से दूसरे अणु में स्थानांतरित करते हैं, दीवार में स्थानांतरित करते हैं। क्लियर है? तो यहाँ पे आप ही बताइए कि इन गैस अणुओं की जो ऊर्जा है क्या प्रत्येक समय समान होगी? नहीं जी, कुछ की थोड़ी ज्यादा होगी, कुछ की थोड़ी कम होगी। हर एक अणु की गतिज ऊर्जा समान नहीं होगी, इसीलिए यहाँ पे उनकी जो गैस अणुओं की गतिज ऊर्जा की बात करेंगे वो लेंगे औसत गतिज ऊर्जा। क्लियर है, जिसको बार डंडा जो लगाया बार बोलते हैं, बार के ई से दिखाते हैं, और ये परम ताप के समानुपाती होती है। अगर आप ताप बढ़ाएंगे तो अणुओं की ऊर्जा बढ़ेगी, आप जानते हैं, और ताप घटाएंगे तो अणुओं की गतिज ऊर्जा कम होती है। अब अगर इसको फॉर्मूले की सहायता से दिखाएं तो kinetic energy is equal to half M V square is equal to three by two K T होता है। यहाँ पे आप बार भी लगा सकते हैं जी, ठीक है जी। अब आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि जो m है वो गैस अणु का द्रव्यमान है। यहाँ पे जो आप v बार देख रहे हैं जी, v बार स्क्वायर, ये अणुओं की वर्ग माध्य चाल है, और K जो है यहाँ पे बोल्ट्जमान नियतांक है, और T तो आप जानते हैं टेम्परेचर तापमान है, है ना जी। क्लियर हुआ। तो यहाँ पे हमने ये आठ बिंदुओं को देखा है। इन आठ बिंदुओं को कहा जाता है गैसों का अणुगति सिद्धांत। अगर आप लैब के अंदर प्रैक्टिकल करते हुए प्रयोगशाला के अंदर प्रयोग करते हैं गैस के ऊपर, तो ये सारे व्यवहार आपको देखने को मिलेंगे। ऐसी बोलती है गैसों की अणुगति सिद्धांत या परिकल्पना। क्या ये आपको क्लियर हुआ? ये बिंदु क्लियर हुए? ध्यान रखिएगा, सीधे सीधे सवाल आता है परीक्षा के अंदर। अब लेते हैं गैसों के अणुगति सिद्धांत की सीमा या कमियां। तो बच्चों ध्यान रखिएगा, आप जानते भी होंगे, अगर नहीं जानते तो भाई जान लीजिए, गैस के अणुगति सिद्धांत में कुछ कमियां होती हैं जिसकी वजह से ये हर जगह पे हर रूप में लागू नहीं हो पाता है। इस पे भी सवाल आता है, तो आप जान लीजिए कौन कौन सी कमियां हैं गैस के अणुगति सिद्धांत की। पहली है गैसीय अणुगति सिद्धांत पूर्ण रूपेण आदर्श गैसों पर लागू होता है, वास्तविक गैसों पे नहीं। आपने गैसीय अवस्था में जाना होगा कि गैस जो होती है वो दो प्रकार की होती है, एक आदर्श गैस होती है और एक वास्तविक गैस होती है। तो बच्चों आदर्श गैस वो होती हैं जो बॉयल्स लॉ, चार्ल्स मतलब बॉयल का नियम, चार्ल्स का नियम याद आ रहा है ना, इन सारे नियमों को मानती हैं, है ना जी, वो कहलाती हैं आदर्श गैसें। लेकिन मजे की बात यह है कि वास्तविकता में आम जीवन में कोई भी गैस आदर्श नहीं है, सारी गैस अपने आदर्श व्यवहार से विचलन दिखाती हैं, सारी गैसें वास्तविक है क्योंकि वो आदर्श गैस नियम को नहीं मानती हैं। क्लियर है? तो ध्यान रखिएगा, गैसों का अणुगति सिद्धांत केवल आदर्श गैसों के लिए बना है, वास्तविक गैसों के लिए नहीं। वास्तविकता में ये लागू नहीं हो पाता है।
क्यों, जानते हैं आगे। कम ताप व उच्च दाब पर यह अणुगति सिद्धांत असफल हो जाता है। देखिए सबसे बड़ी कमी क्या है कि अगर आप कोई नियम दे रहे हैं तो वो हर एक परिस्थिति में लगना चाहिए, हर एक दाब पे, हर एक ताप पे। लेकिन ये जो अणुगति सिद्धांत है इसकी कुछ सीमा है। अगर आपने तापमान कम कर दिया और दाब बढ़ा दिया, देखिए समझिए, दाब ज्यादा है तापमान कम है, तो ये अणुगति सिद्धांत लागू नहीं होता। क्लियर है जी? इस अनुमान के दो बिंदु गलत पाए गए हैं। तो बच्चों ध्यान रखिएगा, गैस के जो अणुगति सिद्धांत है जो आप पीछे पढ़ के आए हैं, सात या आठ बिंदु जो आपने पढ़े थे, उन बिंदुओं में दो बिंदु ऐसे हैं जो इस नियम को वास्तविक गैसों पे लगने नहीं देते। तो पहली चीज तो आपने जान ली कि भाई ये वाली कंडीशन है, ध्यान रखिएगा, इसलिए वास्तविक गैसों पे ये नियम नहीं लग पाता है, है ना जी। कौन कौन सी कम ताप व उच्च ताप पे वास्तविक गैसों पे ये नियम जो है असफल हो जाता है। दूसरा ये है जी कि यहाँ पे ये जो दो अवधारणा या दो यहाँ पे बताए थे बिंदु, उनको ध्यान कीजिए। उसने बताया था कि गैसीय अणुओं के मध्य आकर्षण बल नगण्य होता है, ये गलत है, ऐसा नहीं होता है। और दूसरा था जी कि गैसों के गैसों का वास्तविक आयतन नगण्य होता है। जो गैस, यहाँ पे गैस नहीं बल्कि गैस अणु कर देते हैं जी, थोड़ा ध्यान कीजिए, गैस अणु का, अगर आप गैस के अंदर किसी अणु का वास्तविक आयतन लेते हैं सारे गैस के आयतन की तुलना में, तो वो नगण्य होता है। ये दोनों बिंदु जो हैं, जो अवधारणा में बताए थे अणुगति सिद्धांत में, ये नियम दिक्कत करते हैं और ये जो यहाँ पे अवस्था है ये दिक्कत करती है, जिसकी वजह से गैसों का अणुगति सिद्धांत वास्तविक गैसों पे लागू नहीं हो पाता, केवल आदर्श गैसों में लागू होता है जी। तो बच्चों आज हमने जाना गैसों के अणुगति सिद्धांत के बारे में, है ना जी, कौन कौन से बिंदु हैं जो गैसों के व्यवहार के बारे में बताते हैं, और फिर हमने जाना गैसों के अणुगति सिद्धांत की कमियों के बारे में। उम्मीद है ये आपको स्पष्ट हुआ होगा।